सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Herbag world hindi को और बेल आइकॉन को दबाएँ ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।
आप जिस बात की चिंता कर रहे हैं वह चिंता जायज़ है कि अगर डिकम्पोज़र का उपयोग बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो गाय नहीं पलेगी। डिकम्पोज़र का विरोध करने वालों ने इसी चिंता को पकड़कर डिकम्पोज़र का प्रबल विरोध करना शुरू कर दिया है। जिस बात की चिंता आपको है वही बात की चिंता मुझे भी है, लेकिन इसका हल निकालना और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि हम जो काम करने जा रहे हैं, प्रकृति में फसल का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण है। केवल मनुष्य अपने पेट भरने के लिए फसल का उत्पादन नहीं करता, पशुओं के पेट भरने के लिए भी करता है। गाय, बैल, भैंस, बकरियां, इनके पेट भरने के लिए भी करता है, चिड़ियों के भी लिए करता है। और अन्नम वै ब्रह्मम, अन्न से इलेक्ट्रॉन की उत्पत्ति भी होती है, और अन्नात् भवति भूतानि, अन्न से जीवों की भी उत्पत्ति होती है। तो यदि अन्न का की उत्पत्ति नहीं हुई तो ना जीव आ पाएँगे, जो 33 कोटि जी, जो जीव कहे हैं हमारे जो है प्राचीन ग्रंथों में, वो जीव भी अन्न से पैदा होते हैं। और, और अन्नम वै ब्रह्मम, अन्न से इलेक्ट्रॉन्स की भी उत्पत्ति होती है। अब ये कैसे होती है मैं बाद में बताऊंगा। तो अन्न का पैदा होना बहुत आवश्यक है। आने वाले समय में अन्न का बहुत बड़ा संकट खड़ा होने वाला है, क्योंकि रासायनिक खेती से जो अन्न पैदा हो रहा है वो अन्न नहीं है। अन्न जैसा दिखने वाला एक पदार्थ है जिसके अंदर ना इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना जीवाणु पैदा करने की क्षमता होगी। ये दोनों नहीं होगा अन्न के अंदर। जैसे आज जिसको गाय बोलते हैं जर्सी, जो दूध तो देती है पर वह गाय नहीं है, गाय जैसी एक प्राणी है, उससे जो है विश्व का निर्माण नहीं हो सकता, वो गाय नहीं है जर्सी या होलस्टीन फ्रिजियन। वैसे ही रासायनिक खेती से जो अन्न पैदा हो रहा है वो अन्न नहीं है, अन्न जैसा दिखने वाला केवल एक पदार्थ है जो भूख मिटा सकता है, पेट की क्षुधा तो मिटा सकता है क्योंकि वो पदार्थ है, लेकिन जो है हिडन हंगर यानी छुपी हुई भूख को नहीं मिटा सकता, वह पोषक तत्व और ऊर्जा नहीं दे सकता, वह अन्न हमारे शरीर के अंदर जीवाणु पैदा नहीं कर सकता।
अन्न केवल हमारे शरीर के अंदर जीवाणु पैदा नहीं करता, प्रकृति के में जितने भी और जीव हैं उन सबको जीवन देता है, सूक्ष्म जीवाणुओं को भी जीवन देता है, सूक्ष्म जीव भी इससे पैदा होते हैं। भारत सरकार ने जो डिकम्पोजर बनाई है, केवल वो डिकम्पोजर मैं चावल के माड़ से भी आपको बनाना सिखा सकता हूँ। तो विषय ये नहीं है कि विषय आपने डिकम्पोजर को गोबर से निकाल रहे हैं कि चावल के माड़ को निकाल रहे हैं। विषय है इकोलॉजी को, कड़ी को पूरा किया जाए जिससे अन्न पैदा हो। उस कड़ी में एक कड़ी है गाय। गाय अन्न पैदा करने में महत्वपूर्ण उसका योगदान है, उसके पंचगव्य से ही अन्न पैदा होगा। अब गाय केवल जीवाणु नहीं देती, बहुत सी चीज देती है। गाय से तो अन्न, गाय अन्न तो पैदा करेगी, ब्रह्मांड की भी रचना करेगी, पर गाय का प्रथम दायित्व है कि अन्न पैदा करने में वो जीवाणु दे। अब वो जीवाणु हम गोबर से भी ले सकते हैं और जो है वो सारे जीवाणु, विशेषकर डिकम्पोजर की बात कर रहा हूं मैं, अन्न से भी ले सकते हैं। तो अन्न से जो हम जीवाणु पैदा करेंगे या गाय से जो जीवाणु पैदा करेंगे वो डिकम्पोजर हैं, ये एक तरह के जीवाणु हैं। प्रकृति में दूसरे तरह के भी जीवाणु हैं। कौन से जीवाणु? जो कार्बन से कार्बन को जोड़ते हैं। प्रकृति में दो तरह के जीवाणु हैं, एक जो कार्बन से कार्बन को जोड़ता है और दूसरा जो कार्बन से कार्बन को तोड़ता है। कार्बन मिट्टी में होता है, इस एक एक कण को जोड़ करके वो जीवाणु तना, फिर फूल, पत्ती, फल बना देते हैं। फिर यही फूल, फल, पत्ती, तना जमीन में वापस आ गिरता है तो उसको तोड़ के फिर कार्बन बना देते हैं। तो जो जोड़ने वाले जीवाणु हैं वो सर्जक हैं और जो तोड़ने वाले जीवाणु हैं वो केवल विघटक हैं। तो अभी विघटक जीवाणु मिट्टी में कम हैं, इसको आपको डालना पड़ेगा। कितने कम हैं? मिट्टी में कम से कम ये जीवाणु होने चाहिए, एक करोड़ से डेढ़ करोड़ जीवाणु एक ग्राम मिट्टी में होने चाहिए। तो अब ये जीवाणु नहीं है और ये जीवाणु अगर गाय के गोबर में है तो हमें आना चाहिए इन जीवाणु को निकाल के डालना। और जितने भी ऐसे प्रकार के घोल बने हैं, कौन से घोल बने हैं, चाहे पंचगव्य बना हो, चाहे जो है अमृत पानी बना हो, अमृत पानी यानी मोहन शंकर देशपांडे की तकनीक, चाहे अमृत जल बना हो दीपक सजदे की तकनीक, चाहे वो जो है पंचगव्य बना हो के नटराजन की तकनीक, चाहे वो जीवामृत बना हो सुभाष पालेकर की तकनीक। हमको जो है ये डिकम्पोजिंग बैक्टीरिया पैदा करना आना चाहिए, ठीक है। अभी ये जो है आप इनमें से कोई भी तकनीक का उपयोग करते हैं, अमृत जल, गोबर, गौमूत्र छोड़ करके बाकी सारी टेक्निक उससे ज़्यादा महंगी हैं। अमृत पानी में जो है घी और शहद लगता है, गोबर घी शहद। जीवामृत में आप जानते हो गोबर, गौमूत्र, गुड़, बेसन और का घोल लगता है। पंचगव्य में और चीज़ें लगती हैं। लेकिन क्या हो रहा है कि ये चीज़ें हम जो बना रहे हैं वो कितने सटीक हैं। मेरा लेख आपने पढ़ा होगा जेड बी एन एफ का मूल्यांकन, या आपने एक और लेख पढ़ा होगा मेरा कि घूरे के गोबर खाद से, घूरे के गोबर से कैसे जो है फंगस, वायरस और व्हाइट ग्रब पैदा होते हैं। और घूरे के गोबर में क्या होता है, गाय का, भैंस का, बैल का सब गोबर मिल जाता है। उसी गोबर से जो है फंगस, वायरस, रसचूसक कीट, व्हाइट ग्रब पैदा होते हैं। और ये खेत में गोबर जाएगा तो उस गोबर को दीमक खाएगा, फिर उस दीमक को खाने जो है सरीसृप, सांप और छिपकली आएंगे, फिर उसी को खाने बिच्छू केकड़े आएंगे, वो बिल बनाएंगे, फिर उन बिलों में चूहे पलेंगे। तो फंगस वायरस से लेकर चूहे तक का सफर भी गोबर से ही हुआ है। तो गोबर से केवल मित्र जीव पैदा नहीं होते, अगर ठीक तरीके से नहीं रखोगे तो शत्रु जीव भी पैदा होते हैं। अगर आपने गोबर, गौमूत्र, गुड़ का घोल बनाया, उसमें बेसन डाल दोगे तो दुर्गंध पैदा होगा, और दुर्गंध पैदा होगा तो शत्रु जीव भी पैदा होंगे, क्योंकि फसल और मनुष्य सुगंधिम पुष्टिवर्धनम में बढ़ने वाला जीव है। विस पौधे तो दुर्गंध में भी बढ़ जाएंगे, लेकिन वो निगेटिव पौधे होंगे, निगेटिव उनमें फूल आएगा, निगेटिव उनमें फल आएगा। उनके फूलों को सूंघ करके आप बेहोश हो जाओगे, उनके फलों को खाकर आपकी ताकत घट जाएगी, आप बीमार हो जाओगे। तो जीव और प-, और जो है पौधे भी दो तरह के हैं, सुगंध में बढ़ने वाले, दुर्गंध में बढ़ने वाले। जैसे दुर्गंध में बढ़ने वाला जीव सुअर है, वो दुर्गंध को खा के बारह पंद्रह लीटर दूध देता है, जर्सी गाय से ज्यादा दूध दे देता है।
और ऐसे भी जो है, ऐसे बहुत से पेड़ भी हैं जो दुर्गंध में बढ़ते हैं। मैंने सीकर में ही, आपके पास जिला है, शायद आप भी सीकर के हो, सीकर में ही मैंने एक फूल देखा जिसे बीजेपी फूल वो लोग बोलते हैं। जैसे कांग्रेस ग्रास ने मिट्टी को बर्बाद किया, वैसे वो भी फूल बर्बाद कर रहा है। तो वो फूल बहुत है सीकर में, वो जहाँ जिस खेत में होता है वहाँ फसल आना ही बंद हो जाता है, ठीक है ना। उसे गांव की बोलचाल में वो लोग बीजेपी फूल बोलने लगे हैं। तो ऐसे पौधे भी दो तरह के हैं। हमें सुगंधिम पुष्टि वर्धनम में बढ़ने वाले फूल चाहिए। हमें गोबर गोमूत्र गुड़ के घोल में सुगंध सुगंध पैदा करने वाले या सुगंध में रहने वाले जीव चाहिए, दुर्गंध में रहने वाले जीव नहीं चाहिए। तो ये योग है, आपको गोबर से जीव पैदा करना है, उसमें योग लगेगा। चावल के माड़ से डिकम्पोजर पैदा करना है, उसमें योग लगेगा। गोबर गोबर से जो है डिकम्पोजर के जीवाणु पैदा करना है, उसके उसमें योग लगेगा। और योग कैसे बनता है? योग कर्मसु कौशलम, कौशल पूर्वक किए गए कर्म से योग बनता है। तो हमें योग बनाना पड़ेगा कि गोबर से मित्र जीव पैदा हों, गोबर से शत्रु जीव। देखिए, गोबर गा, गाय जो है तैतीस कोटि प्रकार के जीवों को पैदा करती, केवल गोबर से नहीं करती। गाय के श्वास से कई जीव पैदा होते हैं, गाय के मूत्र से कई जीव पैदा होते हैं, गाय के खुरों से कई जीव पैदा होते हैं। तो गाय से और उनके गोबर से कई तरह के जीव पैदा होते हैं। गाय रहने वाली है, जब तक प्रकृति है तब तक गाय रहने वाली है। डिकम्पोजर को डाल देने से ही केवल आ, मतलब गाय आ, हट जाएगी ऐसा नहीं है। जिन किसानों ने केवल डिकम्पोजर डाला है उनके यहाँ का प्रोडक्शन जाके देख लो, और जिन किसानों ने पंचगव्य और डिकम्पोजर साथ में डाला है उनके यहाँ का प्रोडक्शन आप देख लो। तो अभी हमको अन्न पैदा करने के लिए एक योग बनाना है। उस योग की पहली पंक्ति है डिकम्पोजर। जैसी मिट्टी डिकम्पोज होगी उसका पीएच बढ़ जाएगा, उसका का, उसका पीएच ठीक हो जाएगा, बढ़ नहीं जाएगा, सेवन हो जाएगा। और उसके खे जो है उस किसान के खेत की मिट्टी का कार्बन ठीक होगा, क्योंकि मिट्टी में जब तक कार्बन ठीक नहीं होगा तब तक जो है उसके यहाँ फसल ठीक से आएगी नहीं, वो परेशान रहेगा। तो एक तो किसान परेशान हुआ, फिर अन्न से पैदा कर जीने वाले सारे जीव, चिड़िया और अन्न से पैदा होने वाले दूसरे सूक्ष्म जीव, फिर अन्न खाने वाली गाय, बैल, भैंस, ठीक है ना, भूसा खाने वाले सारे जीव, शाकाहारी जीव, ये सब परेशान होंगे, क्योंकि अन्न पैदा नहीं होगा, या जिसको अन्न कहते हैं वो अन्न नहीं है, खराब वाला अन्न, दूषित अन्न पैदा होगा, तो भी सारे जीव परेशान होंगे। तो ये सारे जीव परेशान होंगे, इस बात को हमको पहले हल करना है। पहले हमें अन्न पैदा करने की प्रक्रिया को ठीक करना है, ये हमारी पहली प्राथमिकता है। अभी अभी देखो, गाय बचाओ गाय बचाओ सब कहते हैं, लेकिन उससे गाय बची क्या? गाय के विज्ञान को बताना पड़ेगा। गाय पर केवल पांच घंटे बोलता हूं, केवल गाय पर, गाय क्या है, उसका जीवन क्या है। तो डिकम्पोजर को बाजार में जाने से रोकने से गाय नहीं बचेगी। डिकम्पोजर से परिणाम आ भी रहे हैं, आप केवल मना करोगे तो भी डिकम्पोजर नहीं रुकने वाला है। भारत सरकार ने तो अभी डिकम्पोजर लॉन्च किया दो साल पहले। मैंने आठ साल पहले बत्तीस लाख रुपए का डिकम्पोजर नरसिंहपुर के किसानों को डलवा दिया है, क्योंकि डिकम्पोजर का महत्व तो मुझे पहले से पता था, इसलिए मैंने डलवा रहा था। वो तो भला हो हमारे, हम सब का जो है एक ईश्वर ने हमारी प्रार्थना सुन ली, मेरी प्रार्थना भी सुन ली ईश्वर ने, कि भारत सरकार के जिन वैज्ञानिकों ने भारत की खेती बर्बाद की, उन्हीं में से एक वैज्ञानिकों ने या उन्हीं में से कुछ वैज्ञानिकों ने डिकम्पोजर दुनिया को दे दिया या भारत के किसानों को दे दिया। ये ईश्वर की प्रेरणा है। फिर क्या होता है, पहले मुझे भी बहुत ज्यादा कभी-कभी रोष आता था कि ये रासायनिक खेती वाले बर्बाद कर रहे हैं, क्या करें। रोष करने से समस्या का हल नहीं है। अष्टावक्र गीता के बारे में सबसे अच्छा जानते थे और गीता पर उन्होंने बहुत जो है उनके आख्यान हुए। उन्होंने अंतिम एक वाक्य कहा है, उस वाक्य को कहा है साक्षी भाव हो जाना। साक्षी होना यानी जैसे किसी फिल्म के थिएटर में बहुत से लोग फिल्म देखते हैं, उस फिल्म में यदि जो है, आ, जो है मार काट पीट के सीन आएंगे तो कुछ लोग वेदना में आ जाएंगे, कुछ लोग कुछ लोग गुस्से में आ जाएंगे। फिर उसी सीन में बहुत अच्छी अगर फिल्म चल रही है, कोई रोमांटिक सीन चल रहा है, तो कुछ लोग बहुत उत्साह में आ जाएंगे, कुछ सीटी बजाने लग जाएंगे। लेकिन उसी पिक्चर हॉल में एक बुद्धिमान व्यक्ति बैठा हुआ निरपेक्ष भाव से फिल्म देखता है, वो ना फिल्म न क्रोधित होता ना उत्साहित होकर सीटी बजाता है, वो निरपेक्ष भाव से साक्षी, उसकी क्योंकि पता है कि मेरे उत्साहित होने से भी आगे का दृश्य बदलने वाला नहीं है, मेरे क्रोध में आने से भी आगे का दृश्य बदलने वाला नहीं है। जो डायरेक्टर ने फिल्म बना दिया वही चलेगा तीन घंटा।
वो निरपेक्ष होता है। वैसे ही साक्षी भाव प्रकृति के लिए जो है हमें साक्षी भाव रखना है जो आ रहा है।
पता
यदि डिकम्पोजर आया है तो उसका जो है वो प्रकृति के लिए आवश्यक था।
एक से पाँच। एक से लेकर पाँच तक।
मैं और आप रासायनिक खेती का विरोध कर रहे हैं तो ये प्रकृति के लिए आवश्यक था।
कभी किसका उपकार माना
हम हमें जो है प्रकृति ने कहा है आप विरोध करो, खड़े हो जाओ। मेरे पास तो कोई अपनी खेती भी नहीं है, ना मेरे पास कोई अपना कुछ नहीं है, फिर भी पंद्रह साल से मैं खेती और किसान को ठीक करने के लिए
कभी किसी को अपना सगा पाँच।
लगा हूँ। तो ये भाव हमारे अंदर उसी चेतना ने, उसी ईश्वर ने भेजा है कि इसको ठीक करना है।
को अपना सगा
उसी चेतना ने डॉक्टर किशन चंद्रा को कहा होगा कि डिकम्पोजर बना लो। डॉक्टर किशन चंद्रा जी कहते हैं कि ये हमें भारत सरकार से दबाव आया कि कुछ करो, तो हो सकता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें या कृषि मंत्री ने कहा हो भारत सरकार के कि किसानों के लिए कुछ करो, और कुछ में इनके हाथ में ये लग गया, डिकम्पोजर आ गया, उन्होंने दे दिया दुनिया को। और डिकम्पोजर डलवा के मिट्टी अच्छी हो रही है तो हमें डिकम्पोजर डलवाना है, गाय बचेगी, उसकी आप चिंता मत करो,
वो पप्पू के सपने पूरा करना चाहता है।
ठीक है ना। वो सर्वोच्च सत्ता है जो सब कराएगी।
गांधी जी।
1967 में देश भुखमरी के कगार में आ गया था,
भारत
ठीक है। तो उस समय पे अगर पी एल फोर एट्टी के अंतर्गत जो है हिंदुस्तान में अनाज आया
तुम पढ़ाई करो, ठीक है? प्यार से पढ़ाई करो।
आया भारत के एक हमारे जो है हमारे चार छः आठ पीढ़ियों वालों ने कोई कुकर्म किया होगा, इसलिए भुखमरी आई हिंदुस्तान में।
का यदि
हिंदुस्तान ने इतना गुलामी झेला है तो कुछ ना कुछ हमारे कर्म ठीक नहीं रहे होंगे। इन पर उसके पहले जो है राजा हर्ष के समय में हिंदुस्तान का इतिहास वैभवशाली इतिहास रहा है। अजंता एलोरा की गुफाएं आप देख आइए, आपको शैव संस्कृति का भी उच्च अजंता की गुफा उच्च शिखर आपको दिखेगा, और वैष्णव संस्कृति का भी उच्च शिखर आपको दिखेगा एलोरा का मंदिर, ठीक है। तो ये जो है हमें हमें हमारे जो है प्राचीन गौरव को से अध्ययन करके इस विज्ञान को किसानों को देना है। अभी खेती को अच्छा करना है तो पहली प्राथमिकता हमें मिट्टी में डिकम्पोजिंग बैक्टीरिया बढ़ाना है।
अभी डिकम्पोजिंग पहली प्राथमिकता है, दे दो। दो चार साल बाद डिकम्पोजर डालते डालते उपज जो है ना, क्योंकि मिट्टी में कार्बन ज़्यादा हो गया है या कार्बन जो है ज़्यादा होता है तो क्या होता है, प्लांट बहुत तेजी से बढ़ता है, वेजिटेटिव ग्रोथ बढ़ जाता है, प्रोडक्टिव ग्रोथ घट जाता है। तो जो आज डिकम्पोजर डाल रहे हैं वो कल को जो है ना पंचगव्य भी डालेंगे। वो कल जो है वो किसान फिर पंचगव्य से बने हुए उत्पाद जो है डालेंगे, वो किसान अग्निहोत्र भी करेंगे।
मई
क्योंकि फिर आप एक बार जो है मिट्टी को आप जो है जैसे बिजली का तार और उसके अंदर की बिजली दो अलग अलग चीजें हैं। आपको अगर जो है मोबाइल चार्ज करना है मात्र जो है पाँच जो है पाँच वाट का जो है करंट गुजारना है तो मोबाइल के अंदर का तार आपको बनाना पड़ेगा। लेकिन जो है ग्यारह लाख वाट का करंट जो गुजारना है तो मोटा तार बनाना पड़ेगा, हैवी।
कहते हैं।
तो अभी हमें हैवी तार बनाने के लिए
कोकिल कंठी
मिट्टी में डिकम्पोजर डालना है ताकि हमारे किसानों को सौ कुंटल धान पैदा हो, ठीक है ना,
यानी जिसकी आवाज़ अच्छी हो।
सौ कुंटल मूंगफली पैदा हो।
आवाज़
तो मिट्टी में, मिट्टी को मजबूत बनाने के लिए, मिट्टी में वो ग्यारह हजार वाट का तार बनाने के लिए हमें डिकम्पोजर डालना है,
आप आपने
समझ रहे हो? अगर ये नहीं डालोगे, और ये भी और भी मैं बता रहा हूँ, चार छह साल में हिंदुस्तान की खेती ठीक नहीं हुई ना तो हाहाकार मच जाएगा। आज खेती लोग, आज लोग अस्सी परसेंट लोग खेती छोड़ने के मूड में हैं, उस समय खेती छोड़ चुके होंगे पांच सात साल में अगर खेती ठीक नहीं हुई तो।
बना।
आप और हम मिलकर काम नहीं करेंगे तो खेती लोग छोड़ चुके होंगे।
बनाते बनता
जो थर्ड क्लास जिसको अन्न, जिसको मैं अन्न नहीं मानता हूं, रासायनिक खेती से उपजा हुआ, वो भी पैदा नहीं होगा। अभी देखिए भयंकर बीमारी आ रही है, एक तरफ से नष्ट हो रही फसल, एक तरफ से नष्ट हो रही है, पैदा ही नहीं हो रही, वायरस आ गया खत्म कर दिया, जो है कपास में इल्ली आ गई, जो है खत्म हो गया कपास एक तरफ से।
वो भी
गुजरात में जो है वो जो है जीरा पैदा कर रहे हैं, एक तरफ से वहां की कप, जो है जीरा खत्म हो रहा है, कुछ पैदा नहीं हो रहा है। तो कान सिंह जी कुछ पैदा नहीं हो रहा है, इस समस्या को पहला हल हमें करना पड़ेगा ना, तुरंत हल करना पड़ेगा इस समस्या को।
खुद लाने पड़ेंगे।
और इस समस्या का आधार अभी शुरुआत में डिकम्पोजर है। मैं देखिए चार चीजें रिकमेंड करता हूं। पंचगव्य पांच हजार लीटर, पांच हजार लीटर डिकम्पोजर, ठीक है ना। इसके अलावा चार जो है बीस पच्चीस किलो माइकोराइजा और दो हजार लीटर मेटारीजिया और वर्टिसिलियम जीवाणु।
नहीं है जितने
अब मेरे जो गुरुजी हैं उनसे मेरी आज तक इस बात से नहीं बन रही है, वो आज भी मुझे टोक रहे हैं कि तुम कौन होते हो बाजार से चीज जो है देकर किसान को जमीन पे डलवाने वाले। केवल जो है ये जो है गोबर गोमूत्र गुड़ का घोल डालो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मेरे गुरुजी के बाद को पड़ोसी मान रहा है क्या?
इसका भी पता है सभी को बचपन में
कितने लोग मान रहे हैं मेरे गुरुजी के बात को? मेरे 24 गुरुजी हैं। मैंने देश भर के जितने विद्वान हैं ना, सबके यहाँ जाके खेती सीखी है और उनका मॉडल खुद करके देखा है चित्रकूट में। इसलिए मैं इस बात को दावे से कहता हूँ, मैंने जिन लोगों से खेती सीखी है ना, जिन गुरुजनों से, उनकी उनकी बात को उनका पड़ोसी नहीं मानता है। क्यों नहीं मानता? लेकिन मेरी बात, मेरी खुद की कोई खेती नहीं है ना, मैं कहीं कोई खेती, मैंने केवल जो है आ, जब नरसिंहपुर में था तो चार वर्ष ये खेती करके दिखाया और बंजर जमीन में भी दो अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड प्रोडक्शन करने वाले फसल लेके दिखाया। मेरे भट्टे का आपने देखा होगा, ऊपर से नीचे तक फल ही फल दिख रहा है मेरे फॉर्म पे। तो बंजर जमीन पे ये मैंने प्रोडक्शन खुद करके दिखाया है। तो ये प्रोडक्शन दिखाया है, उसके पीछे का पूरा का पूरा मैंने 24 लोगों का विज्ञान उस पर डाला है। और ये खेती बहुत सरल है कान सिंह जी, लोगों ने इसको, और पता नहीं वैज्ञानिकों का भी दोष है और कुछ हमारे पूर्वजों का भी दोष है।
लता और पेड़ों से क्या सीख
पूर्वज यानी यही 10-20 पीढ़ी वालों का। खेती बहुत सरल है, खेती में केवल किसान को बोना है और फसल काटना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है, ना जोताई, ना निंदाई, ना गुड़ाई, ना खाद, ना पानी, ना दवाई, ना सिंचाई, कुछ नहीं जरूरत है। किसी नदियों में बड़े बड़े बांध बांधने की कोई जरूरत नहीं है, बस जो चीज जहां पैदा होता है उसको वहां पैदा किया जाए। यदि बुंदेलखंड में सरसों पैदा होता है तो सरसों पैदा किया जाए, बिना सिंचाई और जोताई निंदाई गुड़ाई के वहां सरसों हो जाएगी। छत्तीसगढ़ में धान पैदा होता है तो वहां धान ही पैदा किया जाए, बिना जोताई निंदाई गुड़ाई की वहां बम्फर धान पैदा होगी।
रूही
कश्मीर में सेब पैदा होता है तो वहां सेब ही पैदा किया जाए, बिना जोताई निंदाई गुड़ाई की सेब पैदा होगा वहां।
कोमल भावना दूध और पानी से भी
गुजरात में अगर जीरा पैदा होता है, मंदसौर में जीरा पैदा होता है तो बिना जुताई निंदाई गुड़ाई और बिना सिंचाई का वहां भी जीरा पैदा हो जाएगा। जो जहां पैदा होता है, जैसे पैदा होता है, उस फसल को वहीं लगवाएं, कुछ करने की जरूरत नहीं।
गले लगा।
किसान को केवल बोना है और काटना है, बीच की सारी प्रक्रियाएं खत्म। ना ट्रैक्टर रखना है, ना हल बैल रखना, कुछ नहीं रखना है, केवल बैल रखना है ढोने के लिए।
पहाड़ याद करो।
तो ये बिना जोताई निंदाई गुड़ाई बिना खाद की खेती करने के लिए कार्बन का एक परसेंट होना मिट्टी में बहुत जरूरी है। इस बात को बिल्कुल गांठ बांध लीजिए। नहीं होगा कार्बन तो पीएच गड़बड़ होगा, ईसी गड़बड़ होगा, पानी वो जो है मिट्टी में पानी को अवशोषण करने की क्षमता नहीं होगी, मिट्टी में जड़ों के अंदर जाने की क्षमता नहीं होगी, मिट्टी सांस नहीं ले पाएगी, सब समस्याएं जो है आएंगी अगर कार्बन नहीं होगा। और कार्बन में को बढ़ाने में डिकम्पोजर का अपना एक बहुत बड़ा योगदान है।
तो उस योगदान को पूरा करने के लिए हमें डिकम्पोजर डालना है, ठीक है। और डिकम्पोजर डाल के किसान मिट्टी में एक परसेंट कार्बनिक मैटर कर ले, उसके बाद मैं उसको बिना जुताई निंदाई गुड़ाई और बिना खाद की हर फसल लेना सिखा दूंगा। और बहुत सी ऐसी फसलें जो बिना सिंचाई की भी हो जाएंगी। अभी किसान का लोभ बहुत है, इसलिए वो सिंचाई बंद नहीं, जो है फसल जो मैं जो फसल बोलूँगा जहाँ लगाओ वहीं लग, नहीं लगाएगा किसान। अभी चार फसल चाह रहा है, ठीक है ना, तो सिंचाई करनी अभी जरूरी है। नहीं करेगा तो फसलें ही नहीं होंगी। लेकिन जो जहाँ चीज पैदा होता है वहाँ वही किया जाए और साल भर में एक या अधिकतम दो फसलें लिया जाए तो वहाँ सिंचाई की भी जरूरत नहीं होगी। अब किसान कहेगा मुझे गर्मी में मूंग लगानी है, तो फिर तो वहाँ सिंचाई जरूरत है ना। तो अभी मैं सिंचाई की बात नहीं करता हूँ कि सिंचाई बंद करवा दूंगा, पर मैं गारंटी देता हूँ कि एक परसेंट कार्बनिक मैटर मिट्टी में हो जाए, मैं बिना जुताई निंदाई गुड़ाई और बिना खाद की खेती हम करवा देंगे, ठीक है। तो ये एक परसेंट कार्बनिक मैटर हमें करना है और गाय बचेगी। आप गाय की चिंता मत करो। आ, क्या हो रहा है गाय अभी देखना जरा, अभी मैं जहाँ जहाँ मेरे लेक्चर हो रहे हैं लोग वहाँ दूसरे दिन घर जाके कच्चा ताजा गोबर खाना शुरू कर दिए लोगों ने। हाँ, गोबर और गौमूत्र और दूध दही घी एक साथ लेते हैं, हाथ में पंचामृत बनाते और पी जाते हैं, क्योंकि मैंने ठीक होते हुए देखा है लोगों को पंचगव्य खाते और पीते हुए। तो लोग झक मार के जो है गाय को बचाएंगे, आप चिंता मत करना। इसलिए मैंने कठिन शब्द बोला, झक मार के। मजबूर है किसान गाय के शरण में जाने से। गाय बचेगी और बचेगी, उसके लिए हमें डिकम्पोजर का विरोध करने की जरूरत नहीं है। अभी हिंदुस्तान में बहुत से ऐसे लोग हो गए हैं जो अपने अपने मेथड को ही सबसे अच्छा कह रहे हैं और उससे किसान भ्रमित हो रहा है। हमको हमारा झंडा ऊंचा नहीं करना, हमें भारत देश का झंडा ऊंचा करना है। हमें किसान को समृद्ध बनाना है, हमें भारत को परम वैभव पर ले जाना है।
आशा है दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो नीचे लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह बने रहें हमारे साथ अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का दिन शुभ हो।